अब मुख्य मंत्री जी राष्ट्रिय अध्यक्ष बन गये हैं फिर भी ललनवाव की प्रभावी भूम कर देगी तो अगर इस प्रताव को अनमोदित कर देगी तो सभावी की रुप से राष्ट्रिय अध्यक्ष हो जाए मुख्य मंत्री जी के निदेश कार कर था और अब उन्हें चुनाव लरने के लिए लगातार बाहर रहना होगा इसलिए उन्होंने कहा मुख्य मंत्री जी से अनुरोद किया कि वो स्विकार करें जो मुख्य मंत्री जी ने शुकार करें विजह नराज की निया शब्द आप कहां से ला रही जी इस शब्द का तो कहीं कोई जिक्र नहीं विजय चौदरी जी यह बताई है कि अभी बिल्कुल रियलाइनमेंट की बात नहीं है अभी सिर्फ जो हमारे राष्ट्रिय अध्यक्ष चुनाव लरने के कारण लगातार बाहर रहने वाले थे इसलिए उन्हों ने इक्षा जाहर की कि इस बीट मानिये मुख्य मंत्री जी स्वेंग अध्यक्ष का पद भी समाले जो मुख्य मंत्री जी ने शुकार कर लिया है इसलिए फिल अभी तो हमारे पाटी पर भी कोई असर दोनों वरिश्ट नेता है और मुख्य मुझब राष्ट्रिय अध्यक करें तो क्या बीजेपी के जो दर्वाजे थे 2017 में जैसे खुले थे और अचानक सारे विधायक सीम हाउस में घुस गया उसी तरह की पठकता फिर लिखी जा सकती है इस बात का उन सब बातों से कहा कोई मतलब है न कोई जुडाव है न कोई लेना देना है इस लिए इस बात राष्ट्रिय ध्यक्ष लोगसभा चुनाओं के दो महिने पहले तो नहीं अटता है नहीं हटने की कहा बात है फिर आप हटने हटना हटाना इस सब शब्द कहां देला रहे हैं हमारे राष्ट्रिय ध्यक्ष ने कहा कि अब हम श्रेंक चुनाओं लड़ेंगे इसलिए लगा अगे भी रहेगी कितनी बड़ी बुम्म का बांते हैं अगर राष्ट्रिय ध्यक्रानमिति